गुरुदेवरो आजमन हुए भक्त्र मन में बड़ी खुशी हुई पुरुदेव ने आसन पर विराजमान किया आरो गुरुदेवरी चोकी-चोकी गेरी-गेरी मनवाना करें बोले चोका रंदावू उचिला उपर खिरत खलावना खीर खांडरा इमरत भोजन संतोने जीर महावड़ा सत्गुरु आया पावड़ा आजिरे आनंद भयो मरा ताता आया पावड़ा आजिरे आनंद भयो परसत गुरु आया पावड़ा आजिरे आनंद भयो आप्रावड़ा आजिरे आनंद भयो आप्रावड़ा मतुराजी में कंस मारियो मतुराजी में कंस मारियो लंका में जी रावना मतुराजी में कंस मारियो लंका जी में रावना भलिके द्वारे आप पधार्या मावन रूत पधरा हावना पलिके स्वारे आप पधाया, पावन रूत धना हावना सत्गुरु आया पावना, परमेसर आया पावना आजिरे आनंद भयो, परादाता आया पावना इहो अरे सत्गुरु आप जी आदे अंत में भक्ति शिरोमणी मीराबाई बहुंती सुन्दर बात कहिए वजनरे विराजबान सभी महानुबाब गौर्शु सुने द्यानपूर्वद सुने आँ सभी लोग भक्ति शिरोमणी मीराबाई लिख्यो कि गुर्देवने चर्णों में 68 तीरत्रों फल आदमी अरिद्वार जाओ आदमी चार दामनी यात्ता करलो परंतो यदि सच्चे मन्सु गुरुमराज रे गुर्देवने चर्णों में आदमी अपनी भक्ति करले तो सभी पकार्य तीरत्रों फल शिरी गुरुदेवने चर्णों में है इन पकार्णी बात भक्ति शिरोमणी मीराबाई लिख्यो कि गुले अरे अड़ सक्त तीरति सक्ति गुरु सरीने अरे शक्त तीरति सक्ति गुरु सरीने दंगाजी में नावेना गुरु शरेने बाई मीराबोले अरे कणिरक गुनिभावडा सत्ट गुरु शरेने मीराबाई बोले अरे कणिरक गुनिभावडा सत्त गुरु आया पाविना अर मेश्वर आया पाविना आजी रे आनंद भयो भरा दाता आया पाविना आजी रे आनंद भयो भरा सत्त गुरु आया पाविना आजी महारे आनंद भयो रामदास जी आया भावेना आजी रे आनंद भयो मरसत गुरु आया भावेना में पुर्श आनंद भावेना